नमस्कार दोस्तों हर कोई सोचता है कि उसका अपना घर उस घर देखने के लिए हमेशा उसके सपने रहते हैं क्योंकि लोग किरायों पर रहकर किरायों का धक्का मुकी खाना उनकी जंजटों को पालना कौन पसंद करता है तो इसलिए हर कोई चाता है कि उसका अपना घर उस जहां पर बहें अपनी इक्षा के अनुसार रह सके तो आज जानते हैं कि कौन से उपाई करने से आपको अपने घर मिलने की समभाबना सबसे ज़्यादा बढ़ जाएगी जोतिस के अनुसार कहा जाता है और प्राणों में भी लिखा है यदि आप सुभा इसनान करने के बाद भगवान गणेश को लाल पुस अरपित करते हैं और यह कारे आपको 21 दिनों तक लगातार करना होगा और बिना किसी टोके के यानि कि अगर कोई पूसा है तो उसे कोई भी कारण बता दे लेकिन अगर आप अपना घर चाते हैं तो बिना टोके ही ये कारे करें और 21 दिनों तक इस कारे को अनुगू भी निवाते रहे ऐसा करने से आपको अपना घर चल्दी ही मिल जाएगा नमबर दो यदि आप गणेश भगवान के मंदिर में फरोज जा सकते हैं गणेश भगवान को गणू और पूद जरूर अरपित करें ऐसा आपको 5 मंगललवार करना है क्योंकि अगर आपको घर चाहिए तो उसके लिए आपको यह 5 दिन ज़रूरी करने पड़ेंगे और इस सकनने से मंगलवार के दिन भगवान गणिश भी खुश रहेंगे और आपके ओपर अनुमान और गणिश भगवान दोनों की किरपावड़ी रहेगी यदि आप चाहते हैं अपना घर तो इसके लिए ये उपाय सरूर अपना है नमबर तीन, यदि आप चाहते हैं कि आपका मकान अपना हो और दिल्ली में लेना चाहते हैं तो सबसे बड़ी चीज है क्योंकि दिल्ली में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं और जिस जन से क्या बढ़ रही है उसे ही साबसे घर लेना तो एक सपने वाली बात हो जाती है पनले नेका नtar से बाले से करें इसे अंगर के सब्सक्रिकाइब एक मंदिर चोटा सा बनाएं मिटी का मंदीर चोटा सा बनाई in the नमबर भी पांच यदि आप चाहते हैं अपना घर और अपने घर की चल्दी मनों कामना पूर्ण करना चाहते हैं तो आप नीम की लकड़ी से एक छोटा सा घर बनाए और छोटा सा घर बनाने के बाद उसे किसी भी मंदिर में या फिर जहां पर गरीब लोग रहते हैं या किसी करीब को आप दान दे सकते हैं ऐसा करने से आपकी मनों कामना चल्दी ही पूर हो जाएगी ऐसा माना जाता है कि नीर का पेड़ सबसे खास होता है अपने एक्षा की पूर्टी करने के लिए क्योंकि वे अच्छाया ब्रिक्ष होता है और आपके जीवन में वे खुश्या भड़ता रहे और आपके जीवन में हर सुख लेकर आए तो उसके लिए जरूरी है कि आप ये कारेश जरूर करें अग्यदी आप ये उपाई अपनाते हैं तो आपका चल्दी ही सपनों भरा जो घर है वो रियल में बदर जाएगा मेरी इस वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें